बताया कि एल्गो ट्रेडिंग में जो भी चेंजेस हो सकते हैं और ये जो फ्री ट्रेड है उसको कंट्रोल करने के लिए जो स्टेप्स ले रही है सेबी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अविनाश, आपने न्यूज सुनी, इनफैक्ट ये first reaction on this news, resting period और जो रेस्टिंग टाइम जो है जो 100 मिली सेकेंड का, उसके ऊपर आपका क्या रिएक्शन है और कौन कौन से स्टॉक्स इसमें इंपैक्टेड हो सकते हैं?
I think Manoj, कौन से स्टॉक्स इंपैक्ट हो गए वो कहना मुश्किल है, क्योंकि algo trade normally front line या इंडेक्स रिलेटेड स्टॉक्स में ही होता है। I think uh, जो रेस्टिंग टाइम या 100 मिली सेकेंड्स का जो टाइम दिया है उसको इम्प्लीमेंट करने में मुझे लग रहा है कि शायद ऑपरेशनली काफ़ी दिक्कतें होगी, क्योंकि uh, कोई भी बड़ा uh, जो फ्रंट लाइन प्लेयर है मार्केट में वो ये नहीं चाहेगा कि उसके ट्रेड्स uh, थोड़े समय के लिए भी सबको विजिबल हो, क्योंकि एल्गो ट्रेडिंग एक ऑटोमेटेड सिस्टम होती है, एक प्रोग्राम सिस्टम होती है। तो ये डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि ऑपरेशनली काफ़ी you know difficult होगा। हालांकि सेबी का जो ऑब्जेक्टिव है वो डेफिनेटली अच्छी बात है कि sudden fall in the market जब भी होता है ऐसे एल्गो ट्रेड से तो उसको बचाने के लिए शायद उन्होंने ये सुझाव एक्सचेंजेस को दिया है। बट मेरे ख्याल से I think brokers जो इन एफ I S या जो फ्रंटलाइन प्लेयर्स के लिए काम करते हैं, जो एल्गो ट्रेडिंग करते हैं, वो भी शायद इनको अपोज करेंगे, क्योंकि uh, मेरे ख्याल से business clearly you know trust और क्रेडिबिलिटी पे होता है।
जी
अगर ये ट्रेड सबको पता होते हैं तो मेरे ख्याल से clearly to some extent you know ये ये बात I mean क्लाइंटों को अच्छी नहीं लगेगी। तो I would say that let's wait and watch, but clearly from SEBI point of view ये वॉलेटिलिटी uh, कम करने का जो उनका निर्णय है डेफिनेटली लॉन्गर टर्म में अच्छा रहेगा।
अगले कॉलर से बातचीत कर लेते हैं और अगले कॉलर हमारे साथ विनोद है। विनोद नमस्कार, कहां से बातचीत कर रहे हैं आप?
नागपुर से।
जी सवाल पूछिए अपना विनोद।
जब जुपिटर बायोसाइंस है 500 शेयर मेरे पास।
कौन से स्टॉक का जिक्र किया आपने?
Jupiter bioscience.
Jupiter bioscience, ठीक है
और ये चार पाँच साल से है और डीलिस्ट भी होगी दिखता हूँ।
जी। चार रुपए का वैल्यू जो है इसकी अभी चार रुपए की, अभी इतने समय से आप होल्ड कर रहे हो और आप खुद बता रहे हैं कि ये सस्पेंडेड भी है, मतलब आ, कामकाज नहीं हो रहा है, उसके बावजूद आप क्या समझना चाहते हैं?
हाँ।
आपकी खरीद का प्राइस ही बहुत ऊपर का है।
हाँ, तो ये तो गया भी था ना, बहुत दिन था ना, ये कैसा क्या हुआ एकदम से ऐसा?
जी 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 अविनाश, मैं आप ही से इस पर कमेंट लेना चाहती हूँ। इनफैक्ट इस पर नहीं, ऐसी बहुत सारी कंपनीज हैं। कल भी एक कॉलर का फोन आया था जिस जिन्होंने डॉक्टर डेटसन के शेयर्स लिए हुए थे, उसमें भी ट्रेडिंग सस्पेंडेड है। हाल जुपिटर बायोसाइंसेस का ही वही है और काफी सारे ऐसे निवेशक हैं जो इस तरह की पेनी स्टॉक्स में बहुत हायर लेवल्स पर फंसे हुए हैं। अभी अप्रोच इन, इन इन्वेस्टर्स की क्या होनी चाहिए? हालांकि थोड़ी सी अगर अलर्टनेस होती है या फिर अलर्ट रहे होते तो अभी इतना भारी नुकसान नहीं झेलना पड़ रहा होता, या फिर इसीलिए कहते हैं हम कि अच्छे फंडामेंटल्स वाली कंपनीज को पिक कीजिए। बट अब कमेंट्स आप क्या देंगे इनको?
आई थिंक दीपाली, इन्होंने कहा है कि ये लास्ट चार पाँच साल से ये शेयर होल्ड कर रहे हैं। मेरी राय में आई थिंक uh, कोई भी शेयर में uh, जब भी भारी गिरावट आती है तो एक साथ नहीं आती है। I think it is a gradual process. तो uh, ऐसे पेनी स्टॉक से पहली बात तो मेरे ख्याल से एक, uh, दूर रहना चाहिए। आई थिंक ये पेनी स्टॉक होने के पहले ही ये कंपनी में काफ़ी दिक्कतें हमने देखी थी, बहुत financially as well as from the management side. मेरी राय में ये शेयर को पकड़ के कोई बड़ी अपसाइड आएगी ऐसा लग नहीं रहा है। जो भी कैपिटल बनता है वो मेरे ख्याल से अच्छे शेयर में डाले जहाँ पे कॉर्पोरेट गवर्नेंस है, टिपिकली इंडेक्स कंपनीज या you know जो वेल मैनेज्ड कंपनीज जहाँ पे एच एन आईज या एफ I invest करते हैं। तो मेरी राय में थोड़ा सा क्वालिटी स्टॉक में थोड़ा रिसर्च करके पैसा लगाए तो उनका ही पैसा बचेगा और बढ़ेगा। तो मेरी राय में आई थिंक ये शेयर से निकल जाए, क्योंकि यहाँ से डेफिनेटली कोई भी बड़ी अपसाइड आएगी नहीं। यहाँ पे टेक ओवर या रिस्ट्रक्चरिंग इसका भी कोई बड़ा ट्रिगर नहीं है।